हेलो लवली बडीज, तो वेलकम बैक। ये इस ड्रामे की उर्दू हिंदी एक्सप्लेनेशन का लास्ट पार्ट है। जंगजी की बर्थडे पर रोशन उसे सरप्राइज देना चाहती होती है और उसे सबसे पहले विश करने वाली पर्सन बनना चाहती होती है, जिसके लिए जंगजी को 24 आवर के लिए अपना बॉडीगार्ड अपॉइंट करवा लेती है। जिस जगह उससे मिलने वाली होती है दोनों आमने सामने पहुंच जाते हैं, मगर जंगजी की पलक झपकते ही रोशन को सामने से किडनैप कर लिया जाता है और उसका सेल वहाँ पर खड़ी कोई और गर्ल जंगजी को पकड़ाती है। वो वापस क्रिस जाता है। सभी रोड्स के सीसीटीवी कैमरा फुटेज को देखते हैं, मगर लोकेशन ट्रेस नहीं कर पाते हैं। उधर रोशन के बैग में केके ने खुद को छुपा लिया था। रोशन अब उसके साथ होने से कुछ रिलैक्स थी। केके खुद को क्रिस से कनेक्ट करवाती है और उसकी लोकेशन पाकर जंगजी रोशन के पीछे निकल पड़ता है। केके रोशन की एक वीडियो मैसेज जंगजी तक पहुंचाती है, जिसमें वो उससे वहां न आने की रिक्वेस्ट करती है। वो किडनैपर की जंगजी को ट्रैप में फंसाने वाली बातें सुन चुकी थी, तो जंगजी को इस सबसे बचाना चाहती थी, मगर फिर भी जंगजी उसे बचाने पहुंच जाता है। अरे वो किडनैपर कोई और नहीं बल्कि डैनियल होता है, जो कि वांगचिन के लिए काम कर रहा होता है और जंगजी से बदला लेने के लिए रोशन को बल्ली का बकरा बनाना चाहता था। दोनों की जोरों की बहुत फाइट चलती रहती है। रोशन उसे फिर लास्ट पर बेदर्दी से किडनैपर को मारते देखकर डर जाती है। जंगजी देख लेता है। दोनों वहाँ से वापस आ जाते हैं। जंगजी की चोटों पर मरहम पट्टी करने के बाद जंगजी रोशन से नाराज था, बात नहीं करना चाहता होता है और उसे बार बार शिनशी के साथ घर वापस चले जाने का बोलता रहता है, मगर वो भी खुद को ढीठ साबित करती है। फिर याद करवाती है कि उसका इनके साथ 24 आवर का कंट्रैक्ट है। जंगजी अभी भी ऑन ड्यूटी है, जिस पर बेचारा ना नहीं कर सकता। उसको फिर अपने साथ होटल रूम में लेकर जाती है, जो कि उसने जंगजी की बर्थडे के लिए सजाया था। वो इससे पूछता है, उसे इतना मारपीट करते देखकर डर गई थी, तो अभी भी समय है, अपनी राहें जुदा कर सकती है। वो तो ऐसा ही है। वो बोलती है बस एक मोमेंट उसे एक्सेप्ट करने में लगा था, मगर वो खुद को इस सब के लिए यूज टू करने की कोशिश करेगी। फिर बोलता है उसे एक्सेप्ट करने के लिए तब भी खुद को फोर्स करती रहेगी जब उसे पता लगेगा कि उसने अपनी मोम का देहांत किया था। ये सुनकर रोशन को थोड़ा सा शौक तो लगता है और उसके कदम पीछे जाते देखकर जंगजी को लगता है सब सुनकर उसे छोड़ देगी, वहाँ से जाने लगता है, मगर वो उसे जाते देखकर पीछे से कसकर हग कर लेती है। फिर बताती है वो जो भी है जैसा भी है उसे एक्सेप्ट है, वो विश्वास रखती है उसने ऐसा कुछ भी नहीं किया होगा, या अगर ऐसा कुछ हुआ भी होगा तो इसके पीछे जरूर कोई कारण रहा होगा। वो बोलता है वो इस पर इतना विश्वास कैसे कर सकती है जबकि उसके डैड उसे ही इसकी मोम के देहांत का कल्प्रिट समझते हैं। बोलती है कुछ भी हो मगर हर जगह वो उसका साथ देगी, बस इतना याद रखे।
दोनों अब फिर से एक दूसरे के साथ होते हैं और फिर एक साथ ही वहाँ पर सो जाते हैं। जियांगजी को रोशन के लव पर पूरा विश्वास हो चुका था, अब वो उसके साथ काफी ज्यादा रिलैक्स फील करता रहता है। और फिर रोशन का कुलीग जो कि उसके साथ मिलकर वांगचिंग के सारे कट्ठे चट्ठे खोलकर उसे सबके सामने एक्सपोज कर चुके थे, अब वांगचिंग हॉस्पिटल तक जा पहुंचता है और उसे बोन मैरो की नीड होती है जो कि काशिन उसे डोनेट करती है, जिससे वांगचिंग के दिल में अपनी बेटी के लिए लव पैदा हो जाता है और जियांगजी को बताता है हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने के बाद काशिन को अपने साथ रखने वाला होता है। काशिन के लिए जियांगजी और रोशन बहुत ज्यादा हैप्पी होते हैं। गुलिन को कोल्ड होता है, शिंजी उसकी केयर करती है। सोते में शिंजी को कन्फेस कर देता है वो इसे ही अपनी चाइल्डहुड से लव करता है। शिंजी को पता चल जाता है कि ये ऑलवेज उससे ही लेकर बात करता रहता था, कोई और इसकी चाइल्डहुड फ्रेंड नहीं थी। फिर जब वो सोकर उठता है फिर दोनों एक दूसरे के सामने कन्फेस करते हैं। शिंजी उसे एक्सेप्ट कर लेती है, दोनों जाकर चुपके से मैरिज कर लेते हैं। अब फिर से एक दूसरे के पति पत्नी बन चुके थे। रोशन जियांगजी के डैड को उनके फार्म पर मिलती है। उसके डैड को लगता है फार्म से मूली लेकर भाग रही है। वो इनको बताती है चोर के पीछे थी, उसने नहीं चुराई है, मगर वो विश्वास नहीं करते हैं। दोनों की इनबिन हो जाती है। फिर वो दो मूली काफी महंगे लेकर वापस जियांगजी के पास चली जाती है। अरे उसे इस खड़ूस अंकल का किस्सा सुनाती रहती है, जिसे सुनकर वो काफी हैप्पी होता है, पर उसे क्या पता कि उसके डैड की ही बात कर रही है। जियांगजी जब रोशन के अंकल जंग को मिलने जाता है, वहाँ अपने डैड को ट्वेंटी इयर्स के बाद देखता है। दोनों की नोक झोंक से पता चलता है खड़ूस अंकल को लगता है जियांगजी इनको हेट करता है कि उसकी मोम और उसे किडनैप समेत जल्दी बचाने क्यों नहीं आए थे। जियांगजी को लगता था कि डैड उसे हेट करते हैं कि अपनी मोम की जगह उसे ऊपर फ्लाई कर जाना चाहिए था, उसने अपनी मोम को बचाया क्यों नहीं। दोनों बाद में मिल बैठकर अपनी मिसअंडरस्टैंडिंग्स को सॉल्व कर लेते हैं और डैड बताते हैं कि वो तो चाहते थे कि दोनों माँ बेटे को बचा लेते और वो खुद कुर्बान हो जाते, कि डैड तो इसे और इसकी मोम को कितना ज्यादा लव करते थे। अभी जरा सी बात के पीछे ट्वेंटी ईयर तक बात ही नहीं की अपने डैड से। और अब फिर लास्ट पर इन दोनों बाप बेटे को करीब लाने वाली रोशन होती है। रोशन जियांगजी लास्ट पर मैरिज कर लेते हैं, मगर मैरिज समय भी इनको अपने अपने मिशन की कॉल्स मिलती है। तो पंडित को छोड़ जल्दी जल्दी कबूल है कबूल पढ़कर खुद ही अपने अपने काम के लिए भाग जाते हैं कि दोनों ऑलवेज लवर भी रहेंगे और राइवल भी। इनके रिलेशन की यही तो ब्यूटी है जिसे लाइफ भर एंजॉय करेंगे। और फिर इसी के साथ इस स्टोरी का यहीं पर एंड होता है। तो फिर बहुत जल्द मिलेंगे किसी नई स्टोरी के साथ। Thanks for watching.